हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस आज मैं रीडिंग लाई हूँ थोड़ी स्पेशल, ठीक है? आप देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा, ठीक है? तो रीडिंग का टॉपिक मैं बता देती हूँ पहले, ठीक है? हम अलग अलग ज़ोडिएक साइन की रीडिंग करेंगे और आज मैं ले रही हूँ एरीज़ की, ठीक है? तो हम उनके, आप एरीज़ आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स क्या हैं वो चेक करने वाली हूँ, ठीक है? तो मैं जो वीडियो का है दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ठीक है? एक पार्ट में हम उन लोगों के लिए देखेंगे जिनका सब कुछ अच्छा चल रहा है, जो Contact में है, ठीक है, जो साथ में रहते हैं या जैसे कहते हैं ना कुछ भी, या तो मैरिड हैं, साथ में रहते हैं, जिनका सब कुछ अच्छा चल रहा है, Contact भी है, ठीक है, उन लोगों के बारे में देखेंगे। यानी कि एरीज़ आपके जो पार्टनर हैं जो आपके साथ रहते हैं, जिनका कम्युनिकेशन आपसे हो रहा है, उनके बारे में। और दूसरे पार्ट की वीडियो में, यानी कि दूसरा जो वीडियो का पार्ट होगा वो no contact सिचुएशन को लेकर, जो लोग no contact में हैं, चाहे मैरिड हैं चाहे अनमेरिड हैं, उन लोगों के बारे में बात करेंगे। तो इस तरह की रीडिंग होगी। तो आज हमारा टॉपिक है Aries their current thoughts for you, current feelings for you, ठीक है। तो एरीज़ के पार्टनर की करंट फीलिंग्स को हम चेक करने वाले हैं कि उनकी फीलिंग्स क्या हैं ओवरऑल। चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले पार्ट का जो है फर्स्ट पार्ट के बारे में बात करेंगे, जो कि टुगेदर हैं, साथ में हैं, जिनका Contact हो रहा है एक दूसरे से, ठीक है। तो आप अगर एरीज़ साइन के हैं और आप अपने पार्टनर के बारे में जानना चाहते हैं जो कि आपसे Contact में हैं, आप लोग साथ साथ हैं, तो उनके बारे में पहले फर्स्ट वीडियो का पार्ट होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज। अगर आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। personal reading के लिए स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा होगा, उसमें मुझे मैसेज कीजिए, कॉल मत कीजिए। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। और कोई वीडियो किसी और की, किसी और चैनल की मेरी वीडियो देख रहे हैं किसी और चैनल पे, तो ज़रूर मुझे मुझे इन्फॉर्म कीजिएगा कि आपकी वीडियो कोई और चैनल पे देखी है हमने, ठीक है। तो इस तरह का इन्फॉर्मेशन मुझे ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है मेरी वीडियोस को कॉपी कर रहे हैं, मेरी रील्स को कॉपी कर रहे करके अपनी चैनल पे डाल रहे हैं, अपने नाम से डाल रहे हैं, अपने किसी और चैनल के नाम से डाल रहे हैं। गाइज़ आप मेरा चैनल भी जानते हैं और मेरा नाम भी जानते हैं। मेरा नाम पूनम शर्मा है guys, welcome to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Tarot expert triple six, ठीक है। तो इस बात के लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप कोई मेरी वीडियो किसी और चैनल पे देख रहे हैं तो मुझे इतला ज़रूर कीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एरीज़, आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स जो कि आपसे Contact में है, ऑल टुगेदर हैं, ठीक है, आपसे साथ साथ रहते हैं, आपके मैरिड अनमैरिड कोई भी हो सकते हैं, पर आप साथ हैं और Contact में हैं तो ये आपके लिए वीडियो है, ठीक है। एरीज़ के वो पार्टनर जो कि इनके साथ हैं, उनकी करंट फीलिंग्स हम देखने वाले हैं। सबसे पहले इनके एनर्जीज, ओके ओके, सबसे पहले इनकी energy king of cups, wow guys, okay, all right, सोच क्या रहे हैं एरीज आपके पार्टनर, सोच क्या रहे हैं रिश्ते को लेकर, जो कि आपसे Contact में है, वो सोच क्या रहे हैं? क्वीन ऑफ पेंटिकल्स क्लैरिफाई करें। इनकी फीलिंग्स क्या हैं? Six of swords, six of swords clarify करें। और आपके लिए इंटेंशंस क्या हैं? ओके, तो गाइज देखिए, ये जो आपके पार्टनर है जो आपसे Contact में है, तो ये डेफिनेटली या तो आपसे ऑलरेडी मैरिड हैं या आपसे कमिटेड रिलेशनशिप की सोच रहे हैं, ठीक है। ये जो भी बात है ये डेफिनेटली अपने दिल में आपके लिए प्यार लेके बैठे हैं, ठीक है। और ये कौन हो सकते हैं? एरीज, लियो, सेजिटेरियस हो सकते हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस हो सकते हैं, टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉर्न भी हो सकते हैं, ठीक है। पर एरीज, लियो, सेजिटेरियस, एरीज आपके जो पार्टनर आपके साथ Contact में है, उनकी खुद की energy ये है कि ये बता नहीं रहे आपको, ठीक है, ये अपने आप को गार्ड करके चल रहे हैं, पर मन में आपके लिए प्यार है, ठीक है। ये इस तरह की करंट फीलिंग्स बता रही हूँ मैं आपके लिए। करंट फीलिंग्स में करंट एनर्जीज, मतलब पूरी पूरी चीज़ें हम देख रहे हैं, ठीक है। जो लोग आपसे Contact में हैं एरीज, उसके बारे में बताने वाली हूँ। इनकी energy ये है कि इनके दिल में प्यार है, पर ये अपने आप को थोड़ा सा गार्ड करके चल रहे हैं। भरोसा तो है इनको आपके लिए, लेकिन ये अपने आप को गार्ड करके चल रहे हैं। एरीज, इनके थॉट्स क्या चल रहे हैं? इनके थॉट्स में लग रहा है कि ये आपके साथ रिश्ते को स्टेबल करना चाहते हैं, आपको एक परफेक्ट पार्टनर के रूप में देख रहे हैं और आपसे कम्युनिकेट भी करना चाहते हैं। फिलहाल इनके करंट फीलिंग्स क्या हैं, इनके थॉट्स ये चल रहे हैं कि आपके आपसे बात करना। इनके थॉट्स में आ रहा है कि ये डेफिनेटली आपसे बात करना चाहते हैं, कुछ स्टेबल बात करना चाहते हैं या स्टेबिलिटी के बारे में रिश्ते को लेकर ये स्टेबल करना चाहते हैं, इस तरह की बात कोई करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इनकी फीलिंग्स क्या है? फीलिंग्स में अगर मैं कहूँ कि ख़ास तौर से फीलिंग क्या है जो आपसे Contact में है, ये डेफिनेटली आपको कोई सच्ची बात बताना चाहते हैं, क्योंकि ये आपसे मिलकर किसी बात का पीसफुल सॉल्यूशन चाहते हैं। अभी इनके माइंड में दो बातें चल रही है, लेकिन आपसे मिलकर किसी बात का दुविधा से बाहर निकलना चाहते हैं, यानी कि एक डिसीज़न लेना चाहते हैं, ठीक है। इसलिए सच्ची बात बोलेंगे आपसे, इनकी फीलिंग्स ये हैं और ये इनमें हिम्मत और ताकत आ गई है। अब ये कुछ सच बताने से भी नहीं डरेंगे आपसे, ठीक है। इस तरह की ये जो आप जिनके साथ आप Contact में हैं उनकी फीलिंग्स हैं। एक्चुअली इनके इरादे क्या हैं? इरादों में मुझे ऐसा लगता है कि इरादे इनके यही हैं कि आपसे रिकनसाइल हो जाए, लेकिन हो सकता है कि इस इंसान के पास ऑप्शन की कमी नहीं है, ठीक है। तो ओवरऑल अभी current energies क्या हैं इनकी, इनकी current energies में दिखाई दे रहा है एरीज आपके पार्टनर जो भी हैं जो आपसे Contact में हैं, उनकी current energy में दिखाई दे रहा है कि ये इंसान छुपा रहे हैं कि इनके दिल में प्यार है, आपके साथ स्टेबल रिलेशनशिप चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, किसी बात का समाधान खोजना चाहते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो ये डेफिनेटली रिकन्सिलेशन की सोच रहे हैं।
आपकी दोस्ती को लॉन्ग टर्म तक रखना चाहते हैं, इनके पास ऑप्शन हो सकते हैं इसलिए टेंशन में, या फिर आपके पास ऑप्शन हो सकते हैं इसलिए टेंशन में, ठीक है। ओवरऑल मैंने इनकी सब बातें बताई, इंटेंशंस वगैरह। अगर आपको पसंद आती है या कुछ भी कनेक्टिविटी फील होती है इस रीडिंग से तो ज़रूर subscribe ज़रूर कीजिएगा, लाइक दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब उन लोगों की बात कर लेते हैं जो no contact सिचुएशन में। एरीज आपके पार्टनर जो भी हैं, मैरिड अनमैरिड, अगर आपसे वो no contact सिचुएशन में है या फिर दो चार दिन से बात नहीं हो रही तब भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम उन लोगों की बात करते हैं, उन लोगों की current energy या फीलिंग्स देखेंगे जो कि no contact में है एरीज़ के पार्टनर, ठीक है। चलिए देखते हैं एरीज़ आपके पार्टनर के करंट फीलिंग्स देखते हैं हम। ओके, सबसे पहले no contact सिचुएशन में इनकी खुद की एनर्जी क्या है। No contact सिचुएशन, इनकी खुद की एनर्जी फाइव ऑफ सॉर्ड्स, ये बहुत ज़्यादा टेंशन में है क्योंकि आपकी हो सकता है इनसे मैरिज हुई हुई है, ठीक है, आप एक कमिटेड रिलेशनशिप में हैं, ये मैरिज को लेकर ऑप्शन को लेकर बहुत ज़्यादा सोच विचार करें, आपसे कमिटमेंट को लेकर इनमें ऑप्शन है ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। क्लैरिफाई करें। यस, ये आपसे नई शुरुआत चाहते हैं पर इनके पास ऑप्शन हो सकते हैं, आपके पास ऑप्शन हो सकते हैं। तो एरीज जो जो लोग आपसे no contact में हैं आपके पार्टनर, ठीक है, उनकी एनर्जी देख रहे हैं हम, ठीक है। तो ये अभी बहुत ज़्यादा टेंशन में है, आपसे नई शुरुआत को लेकर या आपसे शादी को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। आपसे या तो शादी करना चाहते हैं या फिर ऑप्शन के चलते इनको समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें, ठीक है। कंपटीशन सा भरा हुआ है, ये डेफिनेटली किसी को कट ऑफ करना चाहते हैं अपनी लाइफ से, ठीक है। और या फिर आप ऑलरेडी मैरिज हैं, मैरिड है, आप दोनों की मैरिज हो चुकी है, तो ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मैरिज में कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो रहा है ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। जो लोग no contact में हैं डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है एक दूसरे से नाराज़ हैं किसी बात को लेकर, ऑप्शन को लेकर, लेकिन शुरुआत करना चाहते हैं, ऐसा मुझे इनके इनकी खुद की एनर्जी लग रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या है आपके लिए थॉट्स क्या चल रहे हैं एरीज जो no contact सिचुएशन में है। टू ऑफ सॉर्ड्स, थॉट्स में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, ठीक है। ये आपको स्टॉक कर रहे हैं और जब भी स्टॉक करते हैं इनको कन्फ्यूजन बना रहता है। ये किस बात का कन्फ्यूजन देख लेते हैं क्लैरिफाई करके। कन्फ्यूजन में है पूरी तरह से। Yes, again two of pentacles guys, मुझे ऐसा लगता है ये आपको स्टॉक कर रहे हैं आपके बारे में या ऑप्शन को लेकर ये जगलिंग कर रहे हैं। दो बातों में क्या किया जाए समझ में नहीं आ रहा, दो ऑप्शन को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। पर पूरी तरह इनके थॉट्स जो है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं, बैलेंस नहीं है इनके थॉट्स, ठीक है। फीलिंग्स क्या हैं इनकी जो no contact में है। ये चाहते हैं कि आपसे पार्टनरशिप हो जाए, ये चाहते हैं कि आपसे एक नई शुरुआत हो जाए, आपसे पार्टनरशिप को लेकर ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं। फीलिंग्स में आ रहा है कि ये कहीं ना कहीं आपके साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं, क्योंकि ये आपसे एक नई शुरुआत की सोच रहे हैं, ठीक है। इनके इनके कार्ड्स में नज़र आ रहा है कि ये डेफिनेटली स्किलफुली चाहते हैं कि आपके साथ रिलेशनशिप आगे बढ़े, इनको जो भी करना पड़े ये करेंगे, लेकिन ये no contact situation में आपसे पार्टनरशिप चाहते हैं। No contact situation में इनको डेफिनेटली जगलिंग चल रही है, कन्फ्यूजन थॉट्स में चल रहे हैं, ठीक है। बात करें ना करें, ये कंपटीशन सा लग रहा है इनको, क्योंकि ऑप्शन आपके पास भी हो सकते हैं, इनके पास भी हो सकते हैं, ठीक है। ओवरऑल इनके इंटेंशंस क्या है, ये क्या no contact ख़त्म करेंगे? एंजल्स हमें गाइड करें। इंटेंशंस में क्या है, इरादे क्या हैं एरीज के पार्टनर जो कि no contact में हैं, उनके इरादे बताइए। ओके, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, फ़िलहाल के लिए अलोन फील कर रहे हैं, फ़िलहाल के लिए अकेला रहना चाहते हैं, क्योंकि आपकी इनको याद तो आ रही है, बट ये डेफिनेटली चलते हैं, चेक कर लेते हैं गाइस, ये कॉल या मैसेज करेंगे क्या? ओके, ये किसी बात की क्लियरिटी लेना चाहते हैं, क्लियरिटी देना चाहते हैं, रीबर्थ करना चाहते हैं। यस, इनके इनके इंटेंशंस यही है कि आपके साथ जो भी सिचुएशन है उसमें आज़ाद होकर आपसे रीबर्थ करेंगे। कुछ क्लियरिटी आपके पास आने वाली है, यानी कि हो सकता है कि आपसे ये कॉल या मैसेज पे बात करें, क्योंकि ये जस्टिस चाहते हैं, क्योंकि ये न्याय की बात चाहते हैं, ठीक है। चीज़ों को आपसे बैलेंस करने की सोच रहे हैं। एरीज जो भी पार्टनर जो है आपके, जो आपसे no contact situation में है, वो उस स्थिति को बैलेंस करना चाहते हैं और आपको किसी बात की सच्चाई बताना चाहते हैं। एक रीबर्थ आपके कनेक्शन का होता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। ओवरऑल इनके करंट एनर्जीज़ में दिखाई दे रहा है कि अलोन फील कर रहे हैं और आपकी पुरानी बातों को याद कर रहे हैं, और इसीलिए डेफिनेटली ये चाहते हैं किसी बात की क्लियरिटी आपको मिल जाए और ये क्लियरिटी पाकर आपसे बात करेंगे दोबारा। इस रीस्टार्ट मुझे यहाँ पे होते हुए नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये ओवरऑल जस्टिस, मुझे ऐसा लगता है कि आपको जस्टिस मिलेगी, कहीं ना कहीं ये no contact situation ख़त्म होने वाली है, ठीक है। सबसे मैच नहीं होगा गाइज। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आती है, इस तरह की रीडिंग आपको पसंद आती है, एरीज़ के बारे में है, मैं बारी बारी से सभी ज़ोडिएक साइन के डालूंगी, आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इनके करंट एनर्जीज मैंने बताई है, एरीज़ आपके पार्टनर जो no contact में है उसकी ये रीडिंग है, और फर्स्ट वाले पार्ट में जो आपसे Contact में है उनकी बताई थी, ठीक है। तो अभी तक के लिए इतना इतना ही। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ गाइस, बाय बाय।